हाय गाइस, मैं अजय कंबोज और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अगर Price to Retailer और Price to Stockist calculate करना चाहते हैं किसी भी MRP से जो आपके पास है, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। आपके पास प्रोडक्ट का मैक्सिमम रिटेल प्राइस है, या तो आप फिक्स कर चुके हैं या आपने जिसे ख़रीदा है उसका मैक्सिमम रिटेल प्राइस आपके पास है, और आपके पास प्रॉफिट ऑफ मार्जिन भी है कि stockist को कितना परसेंटेज मार्जिन देना है, Retailer को कितना मार्जिन देना है आपको। और दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में अगर कोई और भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर है या CnF है, सब stockist है, सुपर stockist है, तो उनको कितना मार्जिन देना है वो सब आपका फिक्स है। तो इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आपको नहीं पता है कि Price to Retailer या Price to Stockist कैसे कैलकुलेट किया जाता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने जा रहा है। इस वीडियो में हम Price to Retailer और Price to Stockist calculate करने जा रहे हैं। इसके साथ साथ हम आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक भी देने जा रहे हैं, वहाँ से आप एक्सेल में बना हुआ price PTS PTR calculator download कर सकते हैं। उसको एक्सेल के फॉर्म में आप डाउनलोड करके कोई भी MRP डाल के, कोई भी आप Retailer मार्जिन, Stockist मार्जिन या टैक्स रेशो चेंज करके उसमें अपना डिजायर्ड जो भी आपको चाहिए उसके हिसाब से आप PTS PTR calculate कर सकते हैं। पहले इस टॉपिक से जुड़ी हुई कुछ डेफिनेशंस के बारे में जान लेते हैं। पहले जान लेते हैं डिस्ट्रीब्यूशन चैनल क्या होता है। डिस्ट्रीब्यूशन चैनल एक बिजनेस का ग्रुप होता है जो एक प्रोडक्ट या सर्विसेज की डिलीवरी में मदद करते हैं। जो उसका एंड कंज्यूमर है उसको manufacturer से एंड कंज्यूमर तक पहुंचाने में जो भी बिजनेसेस इन्वॉल्व होते हैं उनको हम डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कहते हैं। अगर हम मैक्सिमम रिटेल प्राइस की बात करते हैं तो ये वो मैक्सिमम प्राइस हो सकता है जो किसी कंज्यूमर को, जो एंड कंज्यूमर है उसको अगर कोई प्रोडक्ट ख़रीदना है तो उसके लिए पे करता है, या कोई सर्विसेज वो यूज करता है उसके लिए जो मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्राइस हो सकता है उसको हम मैक्सिमम रिटेल प्राइस कहते हैं। अगर हम Price to Retailer की बात करते हैं तो ये वो प्राइस होता है जिस पे stockist या manufacturer किसी भी गुड्स को या सर्विसेज को Retailer को, जो रिटेल बिजनेस करता है, उसको बिल करता है। ये जनरली टैक्स को डिडक्ट करके और जो प्रॉफिट ऑफ मार्जिन होता है Retailer को उसको डिडक्ट करके तय किया जाता है। अगर हम Price to Stockist की बात करते हैं तो Price to Stockist वो प्राइस होता है जिस पे manufacturer या CnF, अगर डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में CnF भी इन्वॉल्व है तो जो प्रोडक्ट की जिस प्राइस पे stockist को बिल करता है उसको हम Price to Stockist कहते हैं। अब बात करते हैं कि आप कैसे PTR PTS calculate कर सकते हैं। ये सबसे कॉमन मेथड होता है PTR PTS calculate करने का, जो यहाँ हम डिस्कस करने जा रहे हैं। PTS PTR calculate करने के लिए जिन जिन वैल्यूज़ की हमें ज़रूरत होगी वो है मैक्सिमम रिटेल प्राइस किसी प्रोडक्ट का, जीएसटी वैल्यू क्या है, पाँच परसेंट है, बारह है, अठारह है या अट्ठाईस प्रोडक्ट, अट्ठाईस परसेंटेज में प्रोडक्ट आता है जीएसटी पे। उसके अलावा Retailer मार्जिन क्या है या stockist मार्जिन क्या है, इन चीज़ों की हमारे को ज़रूरत पड़ेगी। सपोज करते हैं जो हमारा MRP है वो 95% है, जीएसटी वैल्यू 12% है, जो Retailer मार्जिन है वो 20% है और जो stockist मार्जिन है वो 10% है।
सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले जो रिटेलर मार्जिन है उसको हमें MRP से डिडक्ट करना है एक फार्मूले के थ्रू। उसके बाद हमारे पास एक नेट वैल्यू आएगी, जिसको हम दूसरे शब्दों में रिटेलर प्राइस भी कह सकते हैं, इंक्लूडिंग जीएसटी। लेकिन हम इसको जो डेजिग्नेशन दे रहे हैं, जो हम इसको यहाँ पे नेट वैल्यू ही प्रोनाउंस करेंगे, तो नेट वैल्यू को निकालने का जो फार्मूला रहेगा वो रहेगा MRP into one minus जो रिटेलर मार्जिन परसेंटेज में होगा वो। तो अगर हम यहाँ पे MRP की वैल्यू रखते हैं और जो रिटेलर मार्जिन की वैल्यू रखते हैं वो, तो तब ये बन जाएगा ninety five percent, ninety five rupees into one minus twenty percent, जो कि होगा सेवेंटी सिक्स रुपीज़। अब इस नेट वैल्यू से हम PTR कैलकुलेट करेंगे। Price to retailer calculate करने के लिए जो हमारे पास नेट वैल्यू आई थी उसको हमें जीएसटी फैक्टर वैल्यू से डिवाइड करना होगा। तो पहले हमें जीएसटी की जो फैक्टर वैल्यू है उसको निकालना पड़ेगा। जो फार्मूला यूज होगा वो इस तरह होगा जीएसटी फैक्टर वैल्यू निकालने के लिए। हंड्रेड प्लस जीएसटी जितना है, बारह परसेंट है, अठारह परसेंट है, पाँच परसेंट है या अट्ठाईस परसेंट है, डिवाइडेड बाई हंड्रेड। तो ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस ट्वेल्व, क्योंकि हमारा जीएसटी है जो वो बारह परसेंट है, डिवाइडेड बाई हंड्रेड। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन पॉइंट वन टू। तो यहाँ पे जो अब हम PTR की कैलकुलेशन करते हैं तो जो फॉर्मूला यूज होगा वो होगा net value divided by GST factor value. तो हमारी जो नेट वैल्यू थी वो सेवेंटी सिक्स रुपीज़ थी और डिवाइडेड बाई अगर हम उसको जीएसटी फैक्टर से करते हैं वन पॉइंट वन टू से, तो हमारे पास आ जाता है sixty seven point eight six rupees, जो कि हमारा प्राइस टू रिटेलर होगा। अब आते हैं PTS कैलकुलेशन पे, प्राइस टू stockist पर। प्राइस टू stockist कैलकुलेशन करने के लिए हमें जो हमारा PTR आया था उसमें से जो stockist मार्जिन है उसको हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास प्राइस टू stockist आ जाएगा। जो फॉर्मूला यूज होगा वो इस तरह है, PTR into one minus stockist margin. तो जो हमारा प्राइस टू रिटेलर था वो sixty seven point eight six था और into one minus ten percent करेंगे तो जो हमारी वैल्यू आएगी वो sixty one point zero seven rupees आ जाएगी, जो है हमारा प्राइस टू stockist. अगर दूसरी कैलकुलेशंस की बात करते हैं तो आप इससे C and F price, sub stockist price, super stockist price भी निकाल सकते हैं। अगर आपको सपोज करते हैं सी एंड एफ प्राइस आपको निकालना है तो आप सेम फार्मूला यूज करेंगे P T S into one minus जो सी एंड एफ का आपका जो मार्जिन होगा उससे आपका सी एंड एफ प्राइस आ जाएगा। इसी तरह आप सब स्टॉक की, सुपर stockist वगैरह के प्राइसेस भी कैलकुलेट कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.